आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमें प्रश्न में दिया गया है कि यदि दो समान ऊंचाइयों के बेलनों की त्रिज्याओं में तीन अनुपात चार का अनुपात है तो उनके आयतनों में अनुपात ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है कि ऊंचाइयाँ दोनों समान है ना, दो बेलन है, उनकी ऊंचाई समान है, लेकिन त्रिज्याओं में तीन अनुपात चार का अनुपात है। ठीक है तो मान लेते हैं कि है ना, दो बेलन है तो तो पहले की त्रिज्या मान लेते हैं आर आर वन, दूसरे की त्रिज्या मान लेते हैं आर टू। पहले की ऊंचाई मान लेते हैं एच वन, दूसरे की एच टू। तो आयतन जो आएँगे वो वी वन और वी टू होंगे। ठीक है ना, एक, एक चीज़ यहाँ पे क्या दी गई कि एच वन और एच टू क्या है, बराबर है, तो एच वन बराबर एच टू है, इसे ले लेते हैं हम एच के बराबर। ठीक है, और यहाँ पे दिया गया है कि आर वन और आर टू में अनुपात दिया गया है हमें तीन अनुपात चार का, अर्थात आर वन बटे आर टू बराबर तीन बटे चार हो जाएगा। अब आ जाते हैं हम आगे, हमें चूंकि इनके आयतनों का अनुपात ज्ञात करना है तो आयतनों का अनुपात क्या होगा, आयतनों का अनुपात ये होगा वी वन बटे वी टू. अब सूत्र याद है आपको बेलन का, तो ये हो जाएगा पाई आर वन का वर्ग एच वन और ये हो जाएगा पाई आर टू का वर्ग एच टू, है ना। पहले पहले बेलन का आयतन और ये दूसरे बेलन का आयतन, तो यहाँ पाई पाई कट गया। अब देखिए आर वन बटे आर टू तीन तीन बटे चार है ना, और यहाँ देखिए आर वन का स्क्वायर आर टू का स्क्वायर, तो हम ऐसा लिख सकते हैं इसे आर वन और आर टू का पूरे का वर्ग, और एच वन और H two, H one H two देखिए हमने माना था एच, तो दोनों को एच से प्रतिस्थापित कर लेते थे, तो इसकी जगह एच लिख दिए, तो ये तो कट गए है ना, और आर वन बटे आर टू का वर्ग आ गया, इस प्रकार बचा है। तो आर वन बटे आर टू का मान रख दीजिए तीन बटे चार, तो यहाँ पे आ गया तीन बटे चार पूरे का वर्ग, तो जो कि हो जाएगा क्या, तीन का वर्ग होता है नौ, चार का वर्ग सोलह। तो ये जो है ये हमारा क्या है, ये आयतनों का अनुपात है, यही हमें पूछा गया था। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा दोस्तों। तो आयतनों का अनुपात क्या हो गया, इसे हम लिख सकते हैं नौ अनुपात सोलह, ये हमारा उत्तर है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।